नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसानों का समर्थन करने गाजीपुर बॉर्डर पहुँची महात्मा गांधी की पोती। महात्मा गांधी की पोती तारा गांधी भट्टाचार्य केंद्र के विवादास्पद कृषि कानूनों के खिलाफ चल रहे किसान आंदोलन का समर्थन करने शनिवार को गाजीपुर बॉर्डर पहुँची। बता दें, भारतीय किसान यूनियन ने एक बयान में यह जानकारी दी। राष्ट्रीय गांधी संग्रहालय की अध्यक्ष तारा ने यह प्रदर्शनकारी किसानों से विरोध प्रदर्शन के दौरान शांति बनाए रखने की अपील की। साथ ही उन्होंने सरकार से कृषि समुदाय की सुध लेने का भी अनुरोध किया। मार्च से शुरू होगी आठवीं, नौवीं, ग्यारहवीं की कक्षाएँ। इस वर्ष राज्य के सरकारी स्कूलों के सभी बच्चों को अगली कक्षा में प्रमोट किया जाएगा, लेकिन उनकी परीक्षाओं का आयोजन होगा। बता दें, परीक्षा के आधार पर सभी छात्रों का आकलन कर उनका वर्गीकरण किया जाएगा। इसके आधार पर कमजोर छात्रों के लिए विशेष कक्षाओं का संचालन किया जाएगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग द्वारा आठवीं, नौवीं व ग्यारहवीं की कक्षाएँ शुरू करने का प्रस्ताव आपदा प्रबंधन विभाग को भेजा है। स्वीकृति मिलने पर मार्च से कक्षाएँ शुरू होगी, जो मई तक चलेगी। तेईस सौ सैंतीस मैट्रिक व इंटरमीडिएट स्कूलों में होगी लैब टेक्नीशियन की भर्ती। झारखंड के तेईस सौ सैंतीस हाई स्कूल और प्लस टू स्कूलों में लैब टेक्नीशियन नियुक्त होंगे। बता दें, वर्तमान में पुराने प्लस टू स्कूलों में ही लैब टेक्नीशियन के पद स्वीकृत हैं। शेष बचे प्लस टू और हाई स्कूल में यह पद स्वीकृत नहीं है। सभी स्कूलों में लैब टेक्नीशियन के पद स्वीकृत कर उनकी नियुक्ति की जाएगी। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग इसका प्रावधान कर रहा है। सरकारी स्कूल के तीन लाख छात्रों को साइकिल खरीद कर देगी सरकार। सरकार राज्य के सरकारी स्कूलों की आठवीं कक्षा में पढ़ने वाले तीन लाख से अधिक छात्रों को साइकिल खरीद कर देगी। बता दें, अब तक साइकिल खरीदने के लिए छात्रों के बैंक खाते में राशि दी जाती थी, लेकिन इस बार छात्र छात्राओं को साइकिल खरीद कर दी जाएगी। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यक वर्ग के छात्र छात्रा कल्याण विभाग के इस योजना के तहत साइकिल के लिए पात्र होंगे। सूत्रों के अनुसार कल्याण विभाग के इस प्रस्ताव को राज्य योजना प्राधिकृत समिति ने मंजूरी दे दी है। उत्तराखंड में लापता झारखंडियों की पहचान के लिए डीएनए टेस्ट। उत्तराखंड की आपदा के बाद मिल रहे शवों की पहचान के लिए डीएनए टेस्ट कराया जाएगा। बता दें, लोहरदगा के नौ, रामगढ़ के चार और बोकारो के एक, कुल चौदह लापता श्रमिकों की पहचान अब तक नहीं हो पाई है। तीनों जिलों से चमेली के आपदा स्थल शुक्रवार को पहुँचे परिजन शवों को देख पहचान नहीं कर सके। अब परिजनों और शवों का डीएनए टेस्ट के आधार पर पहचान की जाएगी।
कोरोना वैक्सीन की थीम पर तैयार हो रही मां सरस्वती की मूर्ति। कोरोना वायरस संक्रमण के बीच में देश के कई हिस्सों से कई तस्वीरें सामने आई है। बता दें, इस बीच शनिवार को झारखंड से बसंत पंचमी के लिए एक देवी सरस्वती की मूर्ति वाली तस्वीर सामने आई है। बसंत पंचमी के लिए रांची में देवी सरस्वती की मूर्तियों को कोरोना वायरस वैक्सीन की थीम पर तैयार की जा रही है। कोरोना काल में हटाए गए स्वास्थ्य कर्मियों को वापस रखेगी झारखंड सरकार। कोरोना काल में जितने भी स्वास्थ्य कर्मियों को हटाया गया था, उन्हें दोबारा काम पर लिया जाएगा, चाहे वे पैरामेडिकल के हो या आउटसोर्स के। यह जानकारी सूबे के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने शनिवार को दी। बता दें, मंत्री ने कहा कि कठिन समय में जिन लोगों को हटाया गया था, उनसे हमारी पूरी हमदर्दी है। आर्थिक कारण थे जिनके चलते यह कदम उठाया गया था, लेकिन वे भी अपने ही हैं जिन्हें काम पर लेकर आना है। उन्होंने बताया कि स्वास्थ्य सेवा में सुधार के लिए चार सौ छप्पन करोड़ रुपए का बजट बनाकर वित्त विभाग को भेजा गया है। देवघर में इस बार शिवरात्रि पर नहीं निकलेगी महाशिव बारात। बाबा बैद्यनाथ मंदिर के लिए प्रसिद्ध झारखंड के देवघर में इस बार शिवरात्रि के मौके पर महाशिव बारात नहीं निकाली जाएगी। बता दें, कोरोना को देखते हुए आयोजन समिति ने इस बार निर्णय लिया है। पिछले सत्ताईस वर्षों से शहर में शिवरात्रि पर महाशिव बारात निकालने की परंपरा रही है। इसमें देश दुनिया के लाखों लोग शरीक होते रहे हैं, लेकिन इस बार ये परंपरा टूट जाएगी। मुख्यमंत्री के काफिले पर हमले की कोशिश में महिला गिरफ्तार। रांची के किशोरगंज चौक के पास मुख्यमंत्री hemant Soren के काफिले पर हमले की कोशिश मामले में पुलिस ने पूनम सिंह को गिरफ्तार किया है। बता दें, एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा के निर्देश पर गठित टीम ने पूनम सिंह को रातू इलाके से गिरफ्तार किया। सुखदेव नगर थाना प्रभारी ममता समेत अन्य पुलिसकर्मी छापेमारी में शामिल थे। झारखंड में इकतालीस नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से 24, पूर्वी सिंहभूम 10, धनबाद से एक, रामगढ़ एक, देवघर तीन, खूंटी एक, लातेहार से एक संक्रमित मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार बयासी है, वहीं एक्टिव केस की संख्या चार सौ बावन है। भारत में बारह हज़ार एक सौ अट्ठासी नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर है, वहीं भारत में एक्टिव केस की संख्या एक लाख चौंतीस हज़ार सात सौ सत्तावन है।